नमस्ते, हरि ओम नमः शिवाय, जय गुरुजी। सभी को स्वागत है आपका आपके अपने चैनल टैरो बाय TJ पर। I am back with another candle wax reading. ये जो रीडिंग है हम करने जा रहे हैं for those who are in a no contact situation, उन लोगों के लिए जिनकी किसी एक पर्टिकुलर पर्सन से बातचीत नहीं हो रही है और आप जानना चाहते हो कि उनकी एनर्जी आपके टुवर्ड्स आज के दिन में, इस समय में क्या है। ओके, सो ये टाइमलेस रीडिंग है। ये रीडिंग उन्हीं लोगों के लिए है जो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में है। जनरल रीडिंग है, यानी कि किसी भी व्यक्ति विशेष के लिए उनकी पर्सनल रीडिंग नहीं है। सो इसको एज अ जनरल रीडिंग ही ले, ठीक है। और जब तक मैं आप लोगों के लिए एनर्जी क्लेंस कर रही हूँ, मैं चाहती हूँ कि आप अपने पर्सन के चेहरे के ऊपर फोकस करें। 3 बार उनका नाम, पूरा नाम अपने मन में रिपीट करें, या अगर कोई निकनेम आपने उनको दिया है तो वो नाम भी आप ले सकते हो। और एक बड़ी इम्पॉर्टेंट शॉर्ट वीडियो जो है मैं अपलोड करने वाली हूँ। होपफुली मे बी जब तक ये वीडियो आएगा शायद वो वीडियो ऑलरेडी आप लोगों को मिल चुका हो। इम्पॉर्टेंट है, ज़रूर से देखिएगा। कुछ बात जो मैं सबके साथ में साझा करना चाहती हूँ, शेयर करना चाहती हूँ, मे बी 2 पार्ट्स में वो वीडियो बने। So please do watch it, मेरी रिक्वेस्ट है, ठीक है। चलिए आज की रीडिंग आपकी शुरू करते हैं। ऑल्सो गाइज, इससे पहले कि हम रीडिंग शुरू करें, please like, share and subscribe this video to support the channel, ठीक है। चलिए आज की रीडिंग देखते हैं। जिनसे आपकी बातचीत नहीं हो रही है उनकी एनर्जी आपके टुवर्ड्स क्या है। Mahadev please guide me. Okay, मुझे कुछ सिचुएशन पलटती हुई दिखाई दे रही है। सबसे पहला मैसेज, ओके, जैसे कि एक सिचुएशन जो है वो उसने 180 डिग्री टर्न ले लिया है, एकदम ऑपोजिट हो गई है, या इनके इमोशंस जो है वो अचानक से एकदम ऑपोजिट हो गए हैं। अगर ये पॉजिटिव माइंडसेट में थे तो हो सकता है वो नेगेटिव हो गया, और या नेगेटिव होकर के चल रहे थे तो डेफिनेटली पॉजिटिव हो गया है। कुछ ना कुछ सिचुएशन के डायनामिक्स आप लोगों के लिए चेंज हो रहे हैं, कुछ सर्कमस्टांसेस ज़रूर बदलते हुए दिखाई दे रहे हैं। नो कॉन्टैक्ट की हम बात कर रहे हैं और फिर से यहाँ पे 2 लिप्स बन गए हैं। Yes, I got the message. कुछ लोगों के लिए ऑफ कोर्स यहाँ पे नो कॉन्टैक्ट के साथ में थर्ड पार्टी सिचुएशन भी चल रही है। We have letter V, letter U, letter L over here. इनसे नेम इनिशियल्स हो सकते हैं, सरनेम भी हो सकता है। मुझे यहाँ पे एक बहुत बड़ा सा क्रॉस बनता हुआ दिखाई दे रहा है। Okay, through the gazing also I am telling you, एक कांटा लगता हुआ, एक क्रॉस लगता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है।
और पुरानी चीज़ें, पुरानी एनर्जी वापस आती हुई दिखाई दे रही है। मे बी आपके पर्सन जो है वो एक रोड ब्लॉक पर हिट करने वाले हैं। कोई डिसीजन, कोई ऐसा फैसला जो उन्होंने अपनी लाइफ में लिया है अभी रिसेंटली, वहाँ से कहीं ये पर्सन मात खाने वाले हैं। ओके, या लौट करके आपके पास में आने वाले हैं। अगर ये किसी और की वजह से आपको छोड़ करके गए हैं तो उस इंसान की वजह से कुछ डिसअपॉइंटमेंट इनको आज के दिन में मिलने वाली है। यानी कि जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हो तो नेक्स्ट 24 आवर्स के अंदर अगर कोई थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट है तो वहाँ से डिसअपॉइंटमेंट इनको मिलने वाली है। और इनको ये भी समझ में आने वाला है कि कहीं ना कहीं कोई ऐसा बात है, कोई ऐसी चीज़ है जो आपके रिश्ते में अधूरी रह गई है या आप लोगों की जो जर्नी है वो इनकम्प्लीट रह गई है। इनको कुछ ऐसा लग रहा है कि बहुत पुराने पेन उभर उभर के बाहर आ रहे हैं। 6 ऑफ कप्स का कार्ड अगर आपने देखा है, जो नॉस्टैल्जिया का कार्ड होता है, वो एनर्जी है, लेकिन उसके साथ में बड़ी पेनफुल सी एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है। हार्ट है बट हार्ट रिवर्स हो गया है, सारी चीज़ें उल्टी होती हुई दिखाई दे रही हैं, रिवर्स होती हुई दिखाई दे रही हैं। Okay, there is a message, हड़बड़ी में डिसीजन ले लेना या और कोई बड़ा डिसीजन लेने के बाद में किसी अपने से बिछड़ जाने की फीलिंग यहाँ पे आ रही है। किसी अपने से, जैसे कि छोटे बच्चे अपने पेरेंट्स को कहीं भीड़ में खो देते हैं और उसके बाद उनको ढूंढ रहे होते हैं, कहाँ गई मम्मी, कहाँ गए पापा, उस तरीके की इमोशन। तो वो बड़े सेंसिटिव अबैंडनमेंट इश्यूज मुझे लग रहा है इस पर्सन के साथ में हैं। बचपन का कोई ट्रॉमा है इनका जो, ओ वाह, ओ my God, वाह तो नहीं कहना चाहिए, this is very bad actually. पहली बार जनरल रीडिंग में ये इस तरीके का मैसेज निकल के आया है। यूजुअली ऐसे मैसेजेस पर्सनल रीडिंग्स में निकल के आते हैं। ओके, मेरी भी ऐसा लग रहा है आंखें ना नम हो रही हैं ये रीडिंग करते करते, क्योंकि ये बहुत इमोशनल एनर्जी है। इनका कोई चाइल्डहुड ट्रॉमा जो है वो ट्रिगर हो गया है, या गाइज आप में से कोई है जिनकी एनर्जी है ये। ओके, बचपन में किसी ने अपने पेरेंट्स को खोया है या किसी अपने लव्ड वन को खोया है और उस इमोशन को, उस सिचुएशन को इस चीज़ से जोड़ करके देख रहे हैं, इस रिश्ते से जोड़ करके देख रहे हैं। या तो आपने खोए हैं अगर, तो आप उस सिचुएशन को इस पर्सन से जोड़ के देख रहे हो, या अगर आपके पर्सन के साथ में ऐसा कुछ हुआ है तो वो पुराने किसी बहुत मेजर इमोशनल लॉस को ना इस सिचुएशन से जोड़ करके देख रहे हैं। यस, ये कोई बड़ा है घर का जिनके चरण यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, जिनके पैर यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। डेफिनेटली बहुत सारे लोग शायद यहाँ पर ऐसे हैं मेरा गला भी भारी होता जा रहा है बोलते बोलते। जिन्होंने बचपन में खोया है किसी को, किसी अपने को, शायद दादा दादी को, नाना नानी को, जिनसे बहुत करीब रहे हैं, तो वो एक अबैंडनमेंट इशू है जो कि वो वाला इमोशन इनका आज के दिन में अनफॉर्चुनेटली ट्रिगर होने वाला है। कहीं ना कहीं यहाँ पे कुछ ऐसी सिचुएशन भी मुझे दिखाई दे रही है, मे बी खुद से आप पेरेंट्स हो और यहाँ पे कोई है जो अपने बच्चे को बहुत ज़्यादा मिस कर रहा है, या बच्चा आपके पास में है तो आपके हस्बैंड या वाइफ जो भी हैं वो बच्चे को बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। ये सिचुएशन है। साथ में जो एक फैमिली का जो साथ होता है, वो जो फीलिंग होती है फैमिली के साथ में होने की, जो एक स्टेबिलिटी महसूस होती है व्यक्ति को, वो चीज़ जो है वो मिस कर रहे हैं। ओके, मुझे यहाँ पर ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि चीज़ें जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर भी होने वाली हैं इमोशनली। इस इंसान का कोई इमोशनल ब्लॉक है जो मेल्ट हो गया है। This is beautiful. अगर ये इंसान बहुत ढीठ हो गए थे, बहुत स्टबर्न हो गए थे, बिल्कुल सुन नहीं रहे थे, कुछ फील नहीं कर रहे थे, अपने इमोशन से रन अवे कर रहे थे, तो इनके इमोशंस जो हैं वो मेल्ट डाउन होते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। ओके, बातें जो ये खुद से भी नहीं कह रहे थे, डर के मारे कि कहीं ये रो ना पड़े, वो सारी चीज़ें अब ये लग रहा है एक्सेप्ट करने के लिए तैयार हो रहे हैं। शायद काफ़ी हद तक अपनी गलती मानने के लिए भी तैयार हो रहे हैं। ईगो जो है वो पिघलता हुआ दिखाई दे रहा है आज के दिन में। कहीं ना कहीं एनर्जी बेटर होती हुई दिखाई दे रही है। रिकन्सिलिएशन की तरफ गाड़ी आप लोगों की जा रही है। Fingers crossed. <laughs> इस एनर्जी को ज़रूर क्लेम कीजिएगा। यहाँ पे letter P, letter B, letter D भी मुझे दिखाई दे रहा है, लेटर H भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा क्लियर है। Okay, so this is basically reading में जो पेन, बहुत ज़्यादा पेनफुल इनके इमोशन, या हो सकता है कि इस टाइम पर जब हमने टैप इन किया इनकी एनर्जीज़ में, तब ये पर्सन बहुत ज़्यादा पेनफुल फील कर रहे हैं। ओके, किसी बहुत पुराने या किसी पुराने टूटे हुए रिश्ते के बारे में सोच रहे हैं, या आपके और इनके रिश्ते के बारे में सोच रहे हैं, क्योंकि आपके साथ में ये बहुत क्लोजनेस, बहुत सेंस ऑफ स्टेबिलिटी महसूस कर रहे थे। यहाँ पे कुछ इंटीमेट मोमेंट्स भी हैं, बहुत क्लोज मोमेंट्स, एक कपल के जो बहुत क्लोज मोमेंट्स होते हैं वो इनको ध्यान में आ रहे हैं, या उनके बारे में रिसेंटली इन्होंने सोचा है। ठीक है, ऐसी बातें, ऐसे इमोशंस जो हर किसी से हर कोई शेयर नहीं करता है, सिर्फ किसी खास व्यक्ति से, सिर्फ अपने साथी के साथ में जो बातें की जाती हैं, जो पल जिए जाते हैं, वो चीज़ें यहाँ पे दिखाई दे रही हैं, वो शायद इनके माइंड में हिट हो रही हैं बार बार। यस, दूसरा मुझे यहाँ पर ये भी लग रहा है कि कहीं ना कहीं कोई ऐसे पर्सन हैं जिनकी एनर्जी जो है वो इस समय पर बहुत ज़्यादा शेकी भी है। एज इन ये पर्सन हो सकता है कि रो भी रहे हैं मे बी, जो कि बहुत इमोशनल एनर्जी, रीडिंग की जो ओवरऑल वाइब ही है वो एक्सट्रीमली फेमिनाइन जा रही है, very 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 feminine. Okay, इनकी जो यिन साइड है, इनकी जो शक्ति वाली जो इनकी साइड है वो ओवर एक्टिव है इस समय पर, तो ये एकदम भावुक हैं बहुत ज़्यादा। या आज के दिन में इनकी जो चंद्र नाड़ी है वो ज़्यादा एक्टिव रहने वाली है, तो ये बड़े भावुक रहने वाले हैं आज पूरे दिन में, बहुत ज़्यादा इमोशनल रहने वाले हैं। और आज ऐसा लग रहा है जैसे इमोशंस से शायद रन अवे भी नहीं करेंगे, और अगर नहीं करते हैं तो उसका फ़ायदा होगा इनको, जिन चीज़ों को ये अवॉइड कर रहे हैं उनके आंसर्स इनको मिल जाएंगे। बहुत सी ऐसी बातें हैं जिनके सवालों के जवाब ये ढूंढ रहे हैं, जो आंसर्स इनको खुद ही में अपने अंदर से ही मिलने वाले हैं। बार बार एक वर्ड वापस से रिपीट हो रहा है, coming back, coming back, coming back. किसी के साथी हैं, किसी के पर्सन हैं जिनकी बातचीत नहीं हो रही है, this person is going to come back, वापस आने वाले हैं और जल्दी से आने वाले हैं। यहाँ पे एक एरो भी बन गया है रेड कलर का, which is going upward. Okay, जल्दी से वापस आने वाले हैं। We also have a cute little heart over here. यहाँ पे बड़ा प्यारा सा छोटा सा एक हार्ट बन गया है। तो वो इमोशनल है, लेकिन उल्टी जा रही हैं चीज़ें। इन्होंने कुछ प्लान किया था, कोई प्लान इनका मुझे लग रहा है फेल हो गया है। किसी पर्सन पे इन्होंने ट्रस्ट किया था, वो उस इंसान ने इनको जो है धोखा दे दिया है। कुछ ऐसी चीज़ मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। ओके, बट मोस्टली इनका या आपका कोई चाइल्डहुड ट्रॉमा है, अबैंडनमेंट इशू है कोई, जो कि आज के दिन में अनफॉर्चुनेटली ट्रिगर होने वाला है। और इनके अंदर का जो बच्चा है, जो इनर चाइल्ड है, वो कहीं ना कहीं हीलिंग मांग रहा है। ओके, या वो सांत्वना मांग रहा है। कोई ऐसा समय था इनके जीवन में जिस समय पर इनको किसी अपने की ज़रूरत थी, किसी के सहारे की ज़रूरत थी, और ये उस टाइम पर अकेले थे, जो कि बहुत ही दयनीय सिचुएशन थी इनकी, बहुत पेनफुल सिचुएशन थी, और उस सिचुएशन से ये अकेले ही जूझ गए, अकेले ही निकल गए। ओके, जब सहारा मिलना चाहिए था, छोटी उम्र की कोई ऐसी बात है इनकी या आपकी, उस समय पर कुछ सपोर्ट नहीं मिला। ओके, तो ये चीज़ है, किसी को खो देने का पेन मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है, वो आज ट्रिगर हो रहा है अनफॉर्चुनेटली। ओके, बट इसका इम्पैक्ट आप लोगों के कनेक्शन के ऊपर एक पॉजिटिव इम्पैक्ट भी हो सकता है, क्योंकि ये इमोशनल हो जाएंगे बहुत ज़्यादा एंड इमोशनल हो करके ये बात इनके माइंड में आ सकती है कि लाइफ जो है बहुत ज़्यादा अनप्रडिक्टेबल है, कब किस मोड़ पर कौन बिछड़ जाए, कौन कब चला जाए जीवन से, कुछ नहीं पता। तो अच्छा है कि आप हर किसी के साथ में मिल बांट के खुशी खुशी आप रहो और अच्छा समय व्यतीत करो, लोगों को अच्छी यादें दो, अच्छी एनर्जी दो। नेक्स्ट मॉर्निंग आप सुबह उठते हैं, आप नहीं उठते हैं, नोबडी नोज़ भगवान ने कब तक इसका जीवन लिखा है, we don't know. Okay, so ये चीज़ हो सकता है कि आपके पर्सन के माइंड में कहीं से ये बात जो है वो आने वाली है, या इस चीज़ को ये रियलाइज़ करने वाले हैं, या ये रियलाइजेशन आपकी भी हो सकती है, क्योंकि भाई पहले मैं आप लोगों की ऊर्जा से कनेक्ट करती हूँ और उसके बाद में आप जिनके बारे में सोच रहे होते हैं उनकी एनर्जी से कनेक्ट करती हूँ। सो बेसिकली तो हम इमोशंस चेक कर रहे थे, लेकिन बड़ी स्पिरिचुअल ये रीडिंग हो गई है आप लोगों की। एंड I think कुछ भी ऐसे ही बेकार में नहीं होता है। कोई भी मैसेज अगर निकल के आ रहा है ईश्वर के सामने तो वो मिलने हैं, ये संदेश आपको मिलने हैं, ये मैसेजेस आज के दिन में इसी समय में आपको रिसीव होने थे, इसीलिए ये मैसेजेस आए हैं, इसीलिए ये बातें निकल के आई हैं आप लोगों की रीडिंग में। एंड कहीं ना कहीं परेशानियां ख़त्म होती हुई मुझे ज़रूर दिखाई दे रही हैं आप लोगों के लिए। Fingers crossed. I always pray for you all, आप लोगों की खुशी के लिए, आप लोगों के हेल्थ के लिए, आप लोगों के सक्सेस के लिए। हमेशा जब भी मैं प्रे करती हूँ तो आप लोगों के लिए, अपनी यूट्यूब फैमिली के लिए, अपनी इंस्टाग्राम फैमिली के लिए, जो लोग मुझसे जुड़े हुए हैं या जो लोग सिर्फ मुझे देखते हैं यूट्यूब पे, उन सभी के लिए ब्लेसिंग्स एंड बहुत बहुत सारी हैप्पीनेस आप सभी को। और मेरा ग्रैटिट्यूड भी कि आप लोगों को इतना ज़्यादा सपोर्ट किया है आप लोगों ने मेरे चैनल को, टैरो बाय TJ को। मेरा क्या है, ये आप लोगों का ही है, हम सभी का है, ठीक है। आप लोग नहीं हो तो फिर मैं भी कैसे एग्जिस्ट कर सकती हूँ, right. So thank you so much for showing so much love and support to all my videos, to all the readings. मेरा बहुत सारा ग्रैटिट्यूड आप सभी को। सेकंड को आप लोगों को मेरी तरफ से डेफिनेटली गिफ्ट मिलने वाला है, सो स्टे ट्यून्ड। 10 लोगों को फ्री tarot card reading जो है वो मिलने वाली है, उसका जो रिज़ल्ट है वो अनाउंस कर दिया जाएगा, आप लोगों को कम्युनिटी पर बता दिया जाएगा। मैं आप लोगों से मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, और जिस शॉर्ट के बारे में मैं बात कर रही हूँ उसको ज़रूर से देखिएगा। ओके, टिल then नमस्ते एंड टेक केयर।